दुनिया में तीन तरह के जीव पाए जाते हैं, एक वो जो ज़मीन पर रहते हैं, एक वो जो पानी में रहते हैं और एक वो जो आसमान की सैर करते हैं। तो आज हम लोग जानने वाले हैं दुनिया के दस ऐसे पक्षियों के बारे में जो दुनिया में सबसे ज़्यादा ताकतवर हैं और आसमानों पर राज किया करते हैं। हाँ सो हे गाइस, कैसे हो गए? बड़े होकर तो मैं हूँ एनिमल और फरहान और आप लोग देख रहे हो Nature's Encyclopedia यूट्यूब चैनल। हाँ तो गाइस, आज हम लोग बात करने वाले हैं दुनिया के दस ऐसे पक्षियों के बारे में जो कि आसमानों पर राज किया करते हैं और इनकी ताकत सुनकर आप हैरान रहने वाले हैं। तो इस वीडियो को स्किप बिल्कुल भी नहीं कीजिएगा। तो बिना देर किए वीडियो को करते हैं शुरू। हाँ तो गाइस, नंबर दस पर आता है यूरेशियन ईगल आउल। यह आउल दुनिया का सबसे खतरनाक और सबसे ज़्यादा ताकतवर आउल है। यह 4.2 किलोग्राम का होता है और इसके पंखों का फैलाव दो मीटर तक होता है। सभी उल्लुओं में यह उल्लू सबसे ज़्यादा ताकतवर माना जाता है। हाँ तो गाइस, नंबर नौ पर आते हैं मार्शल ईगल्स। मार्शल ईगल्स काफ़ी ज़्यादा खतरनाक ईगल्स होते हैं। इनका वज़न 6.2 किलो होता है और ये काफ़ी ज़्यादा ताकतवर होते हैं। ऐसा माना जाता है कि ये अपने एक पंजे से एक इंसान का हाथ तोड़ सकते हैं और एक मार्शल ईगल एक वक्त पे एक इंसान को आराम से खाकर चट कर सकता है। हाँ तो गाइस, नंबर आठ पर आता है फिलीपीन ईगल। यह भी एक ईगल की काफ़ी ज़्यादा खतरनाक प्रजाति है। फिलीपीन ईगल सात किलो तक के होते हैं और इनका पंखों का फैलाव दो मीटर से चार मीटर के बीच होता है। फिलीपीन ईगल अपने वज़न से पाँच गुना ज़्यादा बड़े शिकार का शिकार करते हैं, इसीलिए इन्हें नंबर आठ पर रखना तो जायज़ है। हाँ तो गाइस, नंबर सात पर आता है Steller sea eagle. Steller sea eagle नौ किलो तक के होते हैं, जो कि ईगल में दूसरे सबसे भारी है। इनकी पीली चोंच काफ़ी ज़्यादा खतरनाक होती है और मांस उधेड़ने के लिए ही बनी होती है। यह एक बार में अपने वज़न से दो गुना तक गोश्त खा सकते हैं। हाँ तो गाइस, नंबर छः पर आता है हार्पी ईगल, जो कि 9 से 10 किलो तक का होता है, जो कि ईगल्स में सबसे ज़्यादा भारी है। हार्पी ईगल्स के पंजे आपके घरेलू डॉग से भी ज़्यादा खतरनाक होते हैं। ये एक बार पकड़ ले तो फिर तो आपकी हड्डी का चूरा चूरा करके ही छोड़ेगा। इन्हें सबसे ताकतवर पंछियों की सूची में रखना कभी भी गलत नहीं होगा, क्योंकि यह टॉप टेन में आने के हकदार हैं। हाँ तो गाइस, नंबर पाँच पर आता है अफ्रीकन क्राउन्ड ईगल। यह ईगल पाँच किलो तक का होता है और काफ़ी ज़्यादा खतरनाक होता है, क्योंकि यह अपने वज़न से चार गुना ज़्यादा भारी शिकार को हवा में उड़ा कर ले जाता है, जो कि साफ दर्शाता है कि यह कितना पावरफुल है। इसीलिए इसे मैंने नंबर पाँच पर रखा है।
हाँ तो गाइस नंबर चार पर आता है बियर्ड वल्चर। यह वल्चर काफ़ी ज़्यादा खतरनाक दिखता है। इसका वज़न आठ किलो तक होता है। यह ज़्यादातर हड्डियाँ और हड्डियों के अंदर पाया जाने वाला गूदा खाता है। यह ईस्ट अफ्रीका में रहता है। यह अपने वज़न से तकरीबन चार गुना तक ज़्यादा खाना एक बार में खा लेता है, जिसकी वजह से कई बार इसे उड़ने में तकलीफ़ होती है। हाँ तो गाइस नंबर तीन पर आता है California condor. California condor Africa का सबसे ज़्यादा बड़ा पक्षी है और यह काफ़ी ज़्यादा ख़तरनाक भी होता है। इसका वज़न 12 किलो तक होता है और यह एक बार में अपने वज़न के चार गुना तक ज़्यादा भारी हिस्से को हवा में लेकर उड़ सकता है और अपने वज़न से चार गुना तक ही खाना भी खा सकता है। हाँ तो गाइस नंबर दो पर आता है एक वर्ल्ड फेमस पक्षी जिसका नाम है बॉल्ड ईगल। बॉल्ड ईगल छः से सात किलो तक का होता है और इसे स्ट्रेंथ का प्रतीक भी माना जाता है। ताकत का प्रतीक होने के कारण यह काफ़ी ज़्यादा मूवीज़ और काफ़ी ज़्यादा ताकत के कारनामों में दर्शाया जाता है। इसकी पकड़ एक इंसान के हाथ से 200 गुना तक अच्छी होती है। हाँ तो गाइस नंबर एक पर आता है एंडीन कॉन्डोर। एंडीन कॉन्डोर एक काफ़ी ज़्यादा बड़ा और काफ़ी ज़्यादा खतरनाक पक्षी है। यह पंद्रह किलो तक का होता है और इसका विंग स्पैन इसकी लंबाई से दुगना होता है, जो कि लगभग दस फुट का होता है। यह पक्षी कभी-कभी इतना खा लेते हैं कि इनसे उड़ते ही नहीं बनता और इन्हें अपने दस फुट के विंग स्पैन को इतनी ज़ोर ज़ोर से हिलाना पड़ता है कि कई बार इनके पंख टूट जाते हैं। मगर यह कुछ उन पक्षियों में से एक हैं जिन्हें इतने भारी होने के बाद भी उड़ते देखा गया है।
हाँ तो गाइस ये थे वो दस इतने ज़्यादा खतरनाक पक्षी जिन्हें मैं इस सूची में रखता हूँ। और अगर आपको इनमें से मेरे फेवरेट जानने हैं तो मेरे फेवरेट हार्पी ईगल और बॉल्ड ईगल हैं। तो हाँ, अगर आप दोनों के भी फेवरेट यह दोनों हैं तो प्लीज़ लाइक। हाँ तो गाइज़ मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys और हाँ like subscribe comment and share to my channel.